नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं टाटा के आने वाले इस all new Tata Winger school bus के बारे में दोस्तों। 21 प्लस डी है ये। आज इस वीडियो में जानेंगे इसकी Price, specification के बारे में, mileage के बारे में। तो एंड तक आप हमारे साथ बना रहिएगा। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब जो कर लीजिएगा और पास लगे बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि चैनल पर आपको हर नई नई गाड़ी की अपडेट हमेशा मिलते रहें दोस्तों। और अब बात कर लेते हैं इसकी Price की। पंद्रह लाख चालीस हज़ार सात सौ उन्नीस रुपये इसकी एक शोरूम Price होने वाली है। बाकी अधिक जानकारी के लिए आप डीलरशिप भी संपर्क कर सकते हैं दोस्तों। और कुछ इस तरह की, की मिलती है आपको इस ऑल न्यू tata winger 2023 latest model की। टाटा की किसी भी प्रकार की गाड़ी के बारे में जानना हो, गाड़ी परचेस करनी हो तो आप राठी ऑटोमोबाइल्स पर संपर्क कर सकते हैं दोस्तों। स्क्रीन पर आ रहे एड्रेस पर संपर्क कर सकते हैं, ब्यावर रोड अजमेर सिटी अजमेर में। अब बात कर लेते हैं इसके फ्रंट लुक से, तो कुछ इस तरह का नजर आता है इसका फ्रंट लुक। यहाँ बात कर लेते हैं हेडलाइट सेटअप से। हाई बीम लो बीम में आपको यहाँ पर हेलोजन बल्ब मिलने वाला है, पार्किंग लैम्प्स, और ऊपर आपको मिलने वाला एलईडी इंडिकेटर, और यहीं पर आपको एलईडी डीआरएल भी मिलने वाली है इसके साथ साथ में। और यहाँ देख सकते हैं पूरा क्रोम का इस्तेमाल किया गया है फ्रंट में। टाटा का काफ़ी बड़ा सारा लोगो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। बम्पर की बात की जाए तो ब्लैक कलर का आपको यहाँ पर बम्पर देखने को मिलेगा। फॉग लैम्प्स कंपनी फिटेड नहीं है, जगह दी गई है, आप यहाँ पर लगवा सकते हैं। रिफ्लेक्टर, और यहाँ पर काफ़ी सारी जगह मिल जाती है जिससे रेडिएटर को अच्छी और ताज़ा हवा यहाँ पर मिल सके। और सस्पेंशन की बात की जाए तो यहाँ पर मिलता है आपको इसमें MacPherson coil spring suspension front में। और यहाँ पर बोनट की बात की जाए तो हाफ शेप में बोनट है इसका। डबल वाइपर्स मिल जाते हैं और डबल ही आपको यहाँ पर वॉशर जेट देखने को मिलेंगे। और बिग साइज की इसमें मिलती है फ्रंट विंड स्क्रीन। और कुछ इस तरह का नज़र आता है इसमें साइड प्रोफाइल्स इसका। यह मिलते हैं इसमें साइड टर्न इंडिकेटर। और यहाँ पर टायर की बात की जाए तो एक सौ पचानवे आर पंद्रह इंच के टायर मिलते हैं। स्टील रिम के साथ फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिलने वाले हैं और साथ साथ मिलने वाला एबीएस भी। बिग साइज के आउटसाइड मिरर, ब्लैक कलर के डोर हैंडल्स, की से भी आप यहाँ पर इसे लॉक अनलॉक कर सकते हैं। इमरजेंसी एग्जिट। इस मॉडल में फुल रूफ भी मिलती है और फ्लैट रूफ भी मिलती है। और यहीं पर बात करें अगर पीछे के टायर की तो यहाँ पर आपको ड्रम ब्रेक मिलने वाला पीछे विथ एबीएस।
और कुछ इस तरह का नज़र आता है इसका रियर लुक। टेली यूनिट की बात की जाए तो पूरा एलईडी सेटअप मिलता है, स्टॉप लैम्प, इंडिकेटर और इन, इसमें रिवर्स में, और इस, इसी के साथ साथ मिलता है इसमें रिफ्लेक्टर भी, ब्लैक कलर का बम्पर मिलता है पूरा पीछे। और इसमें आपको एक, दो, तीन और चार टोटल रिवर्स पार्किंग सेंसर्स देखने को मिलेंगे। टाटा की बेजिंग, और इधर मिल जाती है आपको विंगर की बेजिंग, और काफ़ी बिग साइज के मिलते हैं पीछे के मिरर आपको इसमें। और यहाँ पे इसका दरवाज़ा आप ओपन कर सकते हैं पीछे का, और इस तरीके से इस गेट का अंदर का लॉक खोल के इसे भी आप ओपन कर सकते हैं। और कुछ इस तरीके नज़र आती है इसकी डोर ट्रिम। दोनों तरफ इसमें लॉक मिलते हैं इसको ओपन करने के लिए। ये ऊपर का लॉक अनलॉक है। और यहाँ जो सामने आप लाल कलर का इसका जो एक टैंक देख सकते हैं, कंपनी का कहना है कि ये एक प्रेशर टैंक है, एयर प्रेशर टैंक। यह मिल जाती हैं jack rod, fire extension tank, और सीट के जस्ट नीचे मिलता है इसका जैक। और इस तरह का व्यू आता है पीछे से केबिन का। यहाँ पर मिल जाती है इसकी फ्यूल फिलर कैप, की से भी आप इसे लॉक अनलॉक कर सकते हैं। और यहाँ अगर इसकी फ्यूल टैंक क्षमता की बात करें तो 60 लीटर की कैपेसिटी में आपको यहाँ पर इसका फ्यूल टैंक देखने को मिलेगा। और इसी के साथ साथ आपको यहाँ पर नीचे देखने को मिलेगा मजबूत और हैवी फुट स्टेप। आगे से ये एंट्री है दोस्तों, इधर साइड में वो गेट आता वो नहीं है इसमें। और यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके डायमेंशंस की, तो आपको इसकी लंबाई मिलने वाली है पाँच हज़ार पाँच सौ अड़तालीस एम एम, चौड़ाई मिलने वाली है उन्नीस सौ पचास एम एम और ऊंचाई मिलने वाली है दो हज़ार छः सौ सत्तर एम एम। व्हील बेस की बात की जाए तो तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी एम एम का व्हील बेस मिलता है। और ग्राउंड क्लियरेंस की यही बात की जाए तो एक सौ पिचासी एम एम का यहाँ पर आपको इसका ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलेगा इस all new Tata Winger school bus का। अब ओपन करते हैं यहाँ से और चलते हैं अंदर की तरफ। और कुछ इस तरह की डोर ट्रिम दिखाई देती है। इनर हैंडल यहाँ मिलता है lock unlock, window regulator handle, मजबूत ग्रैब हैंडल पकड़ने के लिए, बोतल होल्डर स्पेस और कुछ डॉक्यूमेंट्स रखने की जगह मिल जाती है आपको। इधर से आसानी से एंट्री ले सकते हैं। यह मिलता है मजबूत ग्रैब हैंडल पकड़ने के लिए। यहाँ सीटिंग के बाद ड्राइवर और को पैसेंजर सीटें यहाँ मिलती हैं। और बाकी देख सकते हैं कि इक्कीस प्लस डी आती हैं, ये दो दो की इधर है और तीन तीन की इधर है दोस्तों, टू बाई टू और थ्री बाई थ्री की इधर है। इक्कीस प्लस डी।
ये पीछे का इमरजेंसी अलार्म सिस्टम। और यहाँ रूफ लाइट की बात करें तो आपको इसमें एलईडी रूफ लाइट मिलने वाली है। और यहाँ पर आपको हर सीट्स के पीछे कुछ इस प्रकार के हैंडल्स मिले हैं पकड़ने के लिए सेफ्टी के हिसाब से। यह मिलता है इमरजेंसी एग्जिट। किसी भी आपातकालीन स्थिति में आप इसे खोल के बाहर की तरफ कूद सकते हैं। इमरजेंसी बटन और काफ़ी अच्छा गेप मिल जाता है आने जाने के लिए यहाँ से। और देख सकते हैं चार रूफ लाइट का सेटअप मिलता है पूरा यहाँ पर। और यहाँ पर रिफ्लेक्टर, टूल किट वगैरह, ओनर मैनुअल वगैरह आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से ये डब्बे में मिलने वाली हैं। डिलीवरी के समय कंपनी आपको ये देने वाली है दोस्तों। और यहाँ पे इसकी हाइट की बात करें तो काफ़ी ऊपर तक हाइट मिलती है, इसमें आसानी से आया जा, जा सकता है इसमें। अब ओपन करते हैं ड्राइवर साइड की तरफ से। और दोस्तों वही आपको इधर भी वैसी ही डोर ट्रिम देखने को मिलेगी। और ड्राइवर सीटिंग की बात की जाए तो इस तरह की नज़र आती है इसकी ड्राइवर सीट हेडरेस्ट के साथ। यहाँ से फिर इसे आगे पीछे मूव कर सकते हैं। हाइट एडजस्टेबल भी है इसमें। पेडल्स यहाँ पर मिलता है four spoke steering wheel, power steering and and rack pinion के साथ में। यह मिल जाता है एल एन टी व D P F controlling, black colour का डैशबोर्ड। और यहाँ पे थोड़ा बहुत स्पेस मिल जाता है कुछ रखने के लिए। यहाँ देख सकते हैं कि पियानो ब्लैक का इस्तेमाल किया गया है यहाँ फ्रंट में। या मोबाइल वगैरह रखने स्पेस मिल जाता है और ऊपर म्यूजिक सिस्टम के लिए मिल जाता है। यहाँ पे टॉप मॉडल में दोस्तों एसी का सिस्टम मिलता है, लेकिन यहाँ पर है नहीं। यहाँ पे बैटरी कट ऑफ आपको ये देखने को मिलेगा इसमें। और हेजार्ड के कंट्रोल्स, रूफ लाइट के कंट्रोल्स, और ये आपको फाइव वोल्टेज के दो चार्जर सॉकेट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। इधर मिलेगा एक्स्ट्रा बटन, Eeco Mode भी है और गियर लीवर नो, फाइव फॉरवर्ड और वन रिवर्स, हैंड ब्रेक। और यहाँ से करते हैं की ऑन और यहाँ देखेंगे इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। जीरो से 180 की स्पीड है दोस्तों, लेकिन गवर्नमेंट नॉर्म्स के अनुसार 60 किलोमीटर इसकी स्पीड लिमिट दी गई है। इधर मिल जाता है आरपीएम के लिए, ये फ्यूल लेवल गेज और ये टेम्परेचर का है। बाकी इसमें सारी वार्निंग लैम्प्स भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। टाटा का लोगो और भी कुछ इस तरह का नजर आता है इसका पूरा बॉडी केबिन स्पेस।
कंपनी आपको इसमें तीन साल तीन लाख किलोमीटर की वारंटी दे रही है। ग्रोस वेट की बात करें तो तीन हज़ार चार सौ साठ के जी ग्रोस वेट है। कर्व वेट की बात करें तो दो हज़ार दो सौ पैंसठ के जी कर्व वेट है इसमें। ए सी व नॉन ए सी मॉडल्स में भी आती है Tata Winger school bus. और ये बात कर लेते हैं इसके इंजन की, तो आपको इसमें मिलने वाला है 2.2 लीटर डाइकोर फोर सिलेंडर डीजल इंजन जो निन्यानवे एच पी की पावर तैंतालीस सौ आर पी एम पर और दो सौ एन एम का टॉर्क पैंतीस सौ आर पी एम पर जनरेट करता है। ये B S six emission norms के अंतर्गत आता है। ये फाइव फॉरवर्ड व one reverse synchromesh gear box के साथ आता है मैनुअली। हाँ तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये ऑल न्यू Tata Winger 21 plus D school bus, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हम मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care my all friends.